नमस्कार प्यारे मित्रों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics पर। साथियों, इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं अध्यापक पात्रता परीक्षा REET 2024 के सिलेबस के बारे में। लेवल 2 का सिलेबस हम लोग इस वीडियो में देखेंगे और एल वन का जो सिलेबस है वो मैंने पिछले वीडियो में डाल दिया है, आपको चैनल पर मिल जाएगा और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका आपको लिंक मिल जाएगा। आप यदि एल वन के विद्यार्थी हैं तो आप वहां से देख सकते हैं। एल टू के सामाजिक विज्ञान के सिलेबस के बारे में बात करेंगे हम इस वीडियो में। तो चलिए, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर ये परीक्षा करवाता है। pre reet 2024 के सिलेबस को हम जानेंगे। और ध्यान रहे, इस बार जो भाजपा की सरकार है वो भी आपके दो ही पेपर करवाने वाली है, क्योंकि आपको पता है पटवारी ग्राम सेवक में भी सीईटी का पेपर देने के बाद मेन पेपर होता है, तो इसी की तर्ज पर दो पेपर निश्चित रूप से आपके होने वाले हैं। देखिए, कक्षा 6 से 8 यानी एल टू का ये सिलेबस है। खंड 1 में क्या आएगा? बाल विकास एवं शिक्षण विद्या। बाल विकास एवं शिक्षण विधियों के आपके कुल प्रश्न 30 रहेंगे और कुल अंक भी 30 रहने वाले हैं। बाल विकास एवं शिक्षण विद्या का मतलब है साइकोलॉजी यानी मनोविज्ञान आपका सब्जेक्ट। मनोविज्ञान यानी साइकोलॉजी में कौन-कौन से टॉपिक हैं, तो चलिए सबसे पहला जो टॉपिक है, सबसे पहली जो यूनिट है उसका नाम है बाल विकास। क्या नाम है? बाल विकास। इसमें क्या-क्या पढ़ना है? वृद्धि एवं विकास की संकल्पना, विकास के विभिन्न आयाम एवं सिद्धांत, विकास को प्रभावित करने वाले कारक, विशेष रूप से परिवार एवं विद्यालय के संदर्भ में, एवं अधिगम से उनका संबंध। इसी में है वंशानुक्रम एवं वातावरण की भूमिका। यह आपके यूनिट फर्स्ट है। यूनिट फर्स्ट में ये बाल विकास की यूनिट है। दूसरी यूनिट है जिसमें तीन टॉपिक है बड़े-बड़े, ऐसे देखा जाए तो व्यक्तिगत विभिन्नताएं, अर्थ, प्रकार एवं व्यक्तिगत विभिन्नताओं को प्रभावित करने वाले कारक। इसी में है व्यक्तित्व, संकल्पना, प्रकार एवं व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले कारक और व्यक्तित्व का मापन की विधियां। फिर है बुद्धि, संकल्पना, सिद्धांत एवं इसका मापन, बहुबुद्धि का सिद्धांत एवं इसके निहितार्थ। फिर है विविध अधिगमकर्ताओं की समझ, जिसमें पिछड़े, विमंदित, प्रतिभाशाली, सृजनशील, अलाभान्वित, इसमें वंचित, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे एवं अधिगम अक्षमता युक्त बच्चे, अधिगम में आने वाली कठिनाइयां। फिर है समायोजन की संकल्पना एवं तरीके, समायोजन में अध्यापक की भूमिका।
इसके बाद में एक यूनिट है जिसमें अधिगम है। अधिगम का अर्थ एवं संकल्पना, अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक, अधिगम के सिद्धांत जिसमें व्यवहारवाद, गेस्टाल्टवाद, संज्ञानवाद और निर्मितवाद शामिल है एवं इनके निहितार्थ। बच्चे कैसे सीखते हैं, अधिगम की प्रक्रियाएं, चिंतन, कल्पना एवं तर्क, निर्मितवादी उपागम, आनुभविक अधिगम, संकल्पना मानचित्रण, अन्वेषण एवं समस्या समाधान। इसी में है अभिप्रेरणा एवं इसके अधिगम के लिए निहितार्थ। फिर नेक्स्ट है शिक्षण अधिगम की प्रक्रियाएं, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 यानी एनसीएफ 2005 के संदर्भ में शिक्षण अधिगम की व्यूहरचनाएं, विधियां, आकलन, मापन एवं मूल्यांकन का अर्थ, उद्देश्य, समग्र एवं सतत मूल्यांकन, उपलब्धि परीक्षण का निर्माण, सीखने के प्रतिफल। फिर है क्रियात्मक अनुसंधान और लास्ट में है शिक्षा का अधिकार अधिकार अधिनियम 2009 यानी आरटी एक्ट 2009, अध्यापकों की भूमिका एवं दायित्व। तो ये आपके जो साइकोलॉजी की पांच यूनिट है, देखिए एक यूनिट, दो यूनिट, तीन यूनिट, चार यूनिट और पांच यूनिट। साइकोलॉजी में आपके तीस क्वेश्चन रहेंगे और यूनिट कितनी है, पांच यूनिट आपको पढ़नी पड़ेगी। एल टू के सिलेबस की बात कर रहे हैं हम, सामाजिक विज्ञान वालों के लिए ये सिलेबस रहेगा। चलिए उसके बाद में आपके आ जाती है लैंग्वेज। लैंग्वेज में आपको दो लैंग्वेज चुनना है जिसमें भाषा फर्स्ट और भाषा सेकंड, ये दो लैंग्वेज आपको चुनना है। आपके लिए ऑप्शन रहेगा संस्कृत, हिंदी और अंग्रेजी का। आप इनमें से कोई भी दो भाषाएं चुन सकते हैं। लेवल टू के लिए खंड सेकंड में भाषा प्रथम हिंदी यदि आप चुनते हैं तो इसके तीस क्वेश्चन आएंगे और तीस अंक रहेंगे। हिंदी भाषा फर्स्ट के लिए सिलेबस क्या है, तो पहली यूनिट में एक अपठित गद्यांश में से निम्नलिखित व्याकरण संबंधी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जिसमें शब्द ज्ञान, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी शब्द, पर्यायवाची, विलोम, एकार्थी शब्द, उपसर्ग और प्रत्यय, ये आपके अपठित गद्यांश में से आएंगे, जिसमें संधि और समास, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, विशेष्य, अव्यय और वाक्यांश के लिए एक शब्द और शब्द शुद्धि, ये आपके सारे प्रश्न इनसे संबंधित पूछे जाएंगे इस अपठित गद्यांश में से ही। दूसरी यूनिट है एक अपठित गद्यांश में से निम्नलिखित बिंदुओं पर प्रश्न, जिसमें शब्दों का अर्थ स्पष्ट करना, वचन, काल, लिंग ज्ञात करना, दिए गए शब्दों का वचन, काल और लिंग बदलना और राजस्थानी शब्दों के हिंदी रूप। फिर अगले यूनिट है जिसमें वाक्य रचना, वाक्य के अंग, वाक्य के प्रकार, पदबंध, मुहावरे और लोकोक्तियां, इसके साथ विराम चिन्ह।
फिर है भाषा की शिक्षण विधियां, भाषा शिक्षण के उपागम, भाषा दक्षता का विकास। इसके बाद है भाषाई कौशलों का विकास, जिसमें सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, हिंदी भाषा शिक्षण में चुनौतियां, शिक्षण अधिगम सामग्री, पाठ्य पुस्तक, बहुमाध्यम एवं हिंदी शिक्षण के अन्य संसाधन। नेक्स्ट है भाषा शिक्षण में मूल्यांकन, उपलब्धि परीक्षण का निर्माण, समग्र एवं सतत मूल्यांकन और उपचारात्मक शिक्षण। ये यदि आप भाषा फर्स्ट के रूप में हिंदी चुनते हैं तो आपका ये सब्जेक्ट रहेगा, ये सिलेबस रहेगा। यदि भाषा फर्स्ट इंग्लिश के रूप में यदि आप सेलेक्ट करते हैं तो इसके भी तीस क्वेश्चन और तीस नंबर रहेंगे, जिसमें अनसीन प्रोज पैसेज आएगा, जिसमें ये विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, spelling, word formation, one word substitution ये पूछे जाएंगे। फिर एक अनसीन और प्रोज पैसेज आएगा, part of speech, tense, determiners, degrees of comparison ये पूछा जाएगा। इसके बाद अगली यूनिट है framing question, include W H questions, active and passive voice, narration, knowledge of English sound and phonetic symbols. फिर है principle of teaching English, methods and approaches to English language teaching, ये शिक्षण विधियों का पार्ट आ गया। फिर है development of language skill, teaching learning materials, जिसमें text book, multimedia materials and other resources. फिर है continuous and compressive comprehensive evaluation, सतत और समग्र मूल्यांकन, assessment and evaluation in language. तो ये यदि आप भाषा फर्स्ट के रूप में इंग्लिश सुनते हैं तो आपका ये सिलेबस रहेगा। अब भाषा प्रथम के रूप में यदि आप संस्कृत का चयन करते हैं तो इसका भी तीस क्वेश्चन और तीस अंक बार रहेगा, जिसमें अपठित गद्यांश आएगा और निम्नलिखित व्याकरण संबंधी प्रश्न, वो हिंदी वाले ही है लगभग लगभग। शब्द रूप, धातु रूप, कारक, विभक्ति, उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, समास, सर्वनाम, विशेषण, विशेष्य, अव्यय के प्रश्न पूछे जाएंगे। फिर अपठित गद्यांश और आएगा जो कि राजस्थान इतिहास और कला संस्कृति से संबंधित रहेगा और उसमें से ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं। कौन कौन से? क्रियापद, चयन, वचन, लकार, लिंग, संधि, समास, विशेष्य, विशेषण, विलोम शब्द के प्रश्न। अगला टॉपिक है लकार परिवर्तन, जिसमें आपको ये वाले लकार पढ़ने हैं। फिर है संख्या ज्ञान, उच्चारण स्थान, माहेश्वर सूत्र संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। फिर है संस्कृत में अनुवाद करना, वाच्य परिवर्तन, लट लकार का ही वाच्य परिवर्तन पूछा जाएगा, वाक्य प्रश्न निर्माण करना, अशुद्धि संशोधनम और संस्कृत की सूक्तियां। फिर टीचिंग मेथड में संस्कृत भाषा शिक्षण की विधियां, संस्कृत भाषा शिक्षण के सिद्धांत, संस्कृत भाषा शिक्षण के कौशल, जिसमें श्रवणम, संभाषणम, पठनम, लेखनम, वही सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। फिर है संस्कृत संस्कृत अध्यापन से अधिगम साधनानि, पाठ्यपुस्तक संप्रेषण से साधनानि। अगला है संस्कृत भाषा शिक्षण से मूल्यांकन संबंधी प्रश्न, मौखिक लिखित प्रश्न और सतत मूल्यांकन और उपचारात्मक शिक्षण। ये यदि आप भाषा फर्स्ट संस्कृत के रूप में चुनते हैं तो ये तीस क्वेश्चन इन टॉपिकों से पूछे जाएंगे। ठीक है, अब ये उर्दू वगैरह आ गई है तो इनको हम छोड़ देते हैं, सिंधी को भी छोड़ देते हैं। ठीक है, अब भाषा सेकंड यदि आप हिंदी चुनते हैं, भाषा फर्स्ट का चुनाव कर लिया आपने, तीन में से एक लैंग्वेज लेनी है, और भाषा सेकंड में यदि आप हिंदी चुनते हैं तब आपके तीस परसेंट और तीस अंक किससे संबंधित रहेंगे। अपठित गद्यांश पूछा जाएगा, व्याकरण से संबंधित वही वर्ण विचार, वर्ण विश्लेषण, शब्द ज्ञान, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी शब्द, युग्म शब्द, उपसर्ग प्रत्यय से संबंधित प्रश्न, संधि, समास, शब्दों को शब्दकोश क्रम में लिखना, शब्दों के मानक रूप लिखना, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, क्रिया लिंग, वचन, काल से संबंधित प्रश्न। अपठित गद्यांश में ये वाला अलग है, देखिए भाव सौंदर्य, विचार सौंदर्य, नाद सौंदर्य, शिल्प सौंदर्य और जीवन दृष्टि, ये दूसरे अपठित गद्यांश में से पूछे जाएंगे। इसके साथ ही वही वाक्य रचना, वाक्य के अंग, वाक्य के भेद, पदबंध, मुहावरे, लोकोक्तियां, कारक चिन्ह, अव्यय, विराम चिन्ह, राजस्थानी मुहावरों का अर्थ व प्रयोग। आगे भाषा शिक्षण विधि, भाषा शिक्षण के उपागम, भाषाई दक्षता का विकास, फिर टीचिंग मेथड आ जाएगी आपके, भाषाई कौशलों का विकास, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना वो सेम ही है, शिक्षण अधिगम सामग्री, पाठ्य पुस्तक, बहुमाध्यमिक शिक्षण के अन्य संसाधन। फिर है भाषा शिक्षण में मूल्यांकन, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, उपलब्धि परीक्षण का निर्माण, समग्र एवं सतत मूल्यांकन, उपचारात्मक शिक्षण। ये भाषा सेकंड का। भाषा सेकंड के रूप में यदि आप इंग्लिश सेलेक्ट करते हैं तो देखिए अनसीन पैसेज में से लिंकिंग डिवाइस, सब्जेक्ट, वर्ब और इन्फ्रेंसेस, ये फिर अनसीन पोइम, ये पोइम आएगी आपके यदि आप सेकंड लैंग्वेज इंग्लिश लेते हैं तो। ठीक है, ये स्माइल, मेटाफर, एसोनेंस, राइम, ये सारे इसमें से पूछे जाएंगे। फिर मॉडल आ जाएंगे इसमें, common idioms and phrases, literary terms जिसमें elegy, sonnet, short story, drama, ये सारे लैंग्वेज टू इंग्लिश में आएंगे। Basic knowledge of English sound and their phonetic symbol, principles of teaching English, communicative approach to English language teaching, challenges of English teaching, difficulties in learning English, फिर है मेथड ऑफ एवोल्यूशन और रिमेडियल टीचिंग। ये लैंग्वेज टू इंग्लिश का सिलेबस है। लैंग्वेज टू के रूप में यदि आप भाषा द्वितीय संस्कृत चुनते हैं तो तीस क्वेश्चन और तीस नंबर के कौन कौन से आएंगे वो देख लीजिए।
गद्यांश में से वही है, सेम टू सेम प्रश्न पूछे जाएंगे, लेकिन इस बार एक पद्यांश आएगा जिसमें श्लोक राजस्थान इतिहास कला संस्कृति से संबंधित रहेगा पद्यांश, जिसमें से संधि, समास, कारक, प्रत्यय, छंद, अलंकार, विशेष विशेषण, लिंग संबंधी प्रश्न पूछे जाएंगे। बाकी वही है संख्या ज्ञान, समय ज्ञान, महेश्वर सूत्र संबंधी प्रश्न, संस्कृत अनुवाद, स्वर, व्यंजन, उच्चारण स्थान, वाच्य परिवर्तन, अशुद्धि संशोधनम, संस्कृत सूक्ति, भाषा शिक्षण की विधियां, सिद्धांत, शिक्षण अभिरुचि के प्रश्न, संस्कृत भाषा कौशल जिसमें श्रवणम, संभाषणम, पठनम, लेखनम आ गया, अधिगम के साधन, संस्कृत शिक्षण के संप्रेषण साधन और पाठ्य पुस्तक। फिर है संस्कृत भाषा शिक्षण का मूल्यांकन संबंधित प्रश्न और मौखिक लिखित प्रकार के प्रश्न, सतत मूल्यांकन, उपचारात्मक शिक्षण। तो ये लैंग्वेज टू यदि संस्कृत के रूप में आप चुनाव करते हैं तो ये आगे आपका सिलेबस। अब हम चलते हैं कि सामाजिक विज्ञान का सिलेबस क्या है। तो चलिए देखते हैं सामाजिक विज्ञान के सिलेबस में क्या क्या है। तो pre REET 2024 में आपके सामाजिक विज्ञान में सामाजिक अध्ययन के 60 क्वेश्चन आएंगे और 60 ही नंबरों का ये मैटर रहने वाला है। देखिए पहले हमने 30 मनोविज्ञान के देखे, फिर 30 फर्स्ट लैंग्वेज के, फिर 30 सेकंड लैंग्वेज के और 60 आपके सब्जेक्ट के, यानी 150 क्वेश्चन और 150 नंबर का ये पेपर होता है। ठीक है, तो अब चलिए सामाजिक अध्ययन में आपको क्या क्या पढ़ना है। तो सबसे पहला टॉपिक है भारतीय सभ्यता, संस्कृति एवं समाज, जिसमें सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक संस्कृति, जैन एवं बौद्ध धर्म, महाजनपद काल। उसके बाद है मौर्य तथा गुप्त साम्राज्य एवं गुप्तोत्तर काल, जिसमें राजनीतिक इतिहास और प्रशासन, भारतीय संस्कृति के प्रति योगदान, भारत 600 से 1000 ईस्वी और वृहत्तर भारत। फिर है मध्यकाल एवं आधुनिक काल, जिसमें भक्ति और सूफी आंदोलन, मुगल राजपूत संबंध, मुगल प्रशासन, भारतीय राज्यों के प्रति ब्रिटिश नीति, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, भारतीय अर्थव्यवस्था पर ब्रिटिश प्रभाव, पुनर्जागरण एवं सामाजिक सुधार, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। फिर है भारतीय संविधान एवं लोकतंत्र, भारतीय संविधान का निर्माण एवं विशेषताएं, उद्देशिका, मूल अधिकार एवं मूल कर्तव्य, सामाजिक न्याय, बाल अधिकार एवं बाल संरक्षण, लोकतंत्र में निर्वाचन व मतदाता जागरूकता। फिर है सरकार गठन एवं कार्य, जिसमें संसद, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद, उच्चतम न्यायालय, राज्य सरकार, पंचायती राज एवं नगरीय स्वशासन, विशेष तौर से राजस्थान के संदर्भ में, जिला प्रशासन एवं न्याय व्यवस्था। फिर है पृथ्वी हमारा पर्यावरण, सौरमंडल, अक्षांश, देशांतर, पृथ्वी की गतियां, वायुदाब, पवनें, चक्रवात एवं प्रतिचक्रवात, महासागरीय परिसंचरण, ज्वालामुखी, भूकंप, पर्यावरणीय समस्या एवं समाधान। अगला है भारत का भूगोल एवं संसाधन, जिसमें भू आकृति, प्रदेश, जलवायु, प्राकृतिक वनस्पति, वन्य जीवन, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं, मृदा, कृषि फसलें, उद्योग, खनिज, परिवहन, जनसंख्या, मानव विकास, मानव संसाधन विकास के आर्थिक एवं सामाजिक कार्यक्रम। फिर है राजस्थान का भूगोल एवं संसाधन, जिसमें भौतिक प्रदेश, जलवायु, अपवाह प्रणाली, झीलें, मृदा, जल संरक्षण, संग्रहण, कृषि फसलें, खनिज, ऊर्जा संसाधन, राजस्थान की प्रमुख नहरें, नदी घाटी परियोजनाएं, परिवहन, उद्योग, जनसंख्या, पर्यटन स्थल एवं वन एवं वन्य जीवन, ये राजस्थान के संदर्भ में। फिर है राजस्थान का इतिहास, जिसमें प्राचीन सभ्यता एवं जनपद, राजस्थान के प्रमुख राजवंशों का इतिहास, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजस्थान का योगदान, राजस्थान में प्रजामंडल, जनजातीय एवं किसान आंदोलन, राजस्थान का एकीकरण, राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व। फिर है राजस्थान की कला एवं संस्कृति, राजस्थान की विरासत जिसमें दुर्ग, महल, स्मारक शामिल है, राजस्थान के मेले, त्यौहार, लोक कलाएं, राजस्थान की चित्रकला, राजस्थान के लोक नृत्य एवं लोक नाट्य, लोक देवता, लोक संत, लोक संगीत एवं संगीत वाद्य यंत्र, राजस्थान की हस्तकला एवं स्थापत्य कला, राजस्थान की वेशभूषा, आभूषण और राजस्थान की भाषा और साहित्य। फिर आपके टीचिंग मेथड है जिसमें शिक्षा शास्त्रीय मुद्दे फर्स्ट यूनिट है, उसमें सामाजिक विज्ञान, सामाजिक अध्ययन की संकल्पना एवं प्रकृति, कक्षा कक्ष की प्रक्रियाएं, क्रियाकलाप एवं विमर्श, सामाजिक विज्ञान या सामाजिक अध्ययन के अध्यापन की समस्याएं, समालोचनात्मक चिंतन का विकास। फिर शिक्षा शास्त्रीय मुद्दे टू जो यूनिट है उसमें परीक्षा, आनुभविक साक्ष्य, शिक्षण अधिगम सामग्री, सहायक सामग्री, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी, प्रायोजना कार्य, सीखने के प्रतिफल और मूल्यांकन। तो प्यारे मित्रों, ये था आपका REET L2 जो प्री रीट होगी 2024 में, उसका L2 के सामाजिक विज्ञान का सिलेबस, जिसमें 30 क्वेश्चन मनोविज्ञान के, 30 क्वेश्चन लैंग्वेज फर्स्ट के और 30 क्वेश्चन लैंग्वेज सेकंड के और 60 प्रश्न आएंगे आपके सामाजिक अध्ययन यानी सामाजिक विज्ञान जो कि आपका सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के 60 क्वेश्चन आएंगे। तो आपके pre reet 2024 में 150 प्रश्न आएंगे और 150 नंबरों का ही मैटर ये रहता है, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। तो प्यारे साथियों, ये सिलेबस था। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करें। एल वन का सिलेबस भी मैंने डाल रखा है, L-2 गणित विज्ञान का सिलेबस भी डाला हुआ है, आप देख सकते हैं चैनल पे जाके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you.